नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चिर परिचे दोस्तों पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बहुत ही महतोपून जानकारी को लेकर के जिहां डाइबिटीज, थाइराइड और कैंसर का काल होता है अमरूद जिहां अमरूद एक बहुत ही लाफकारी और शधी है इसी कारे में आज का हमारा वाइस ओवर है बिमारियों के लिए कैसे उपयोग होता है अमरूद विटामिन सी विटामिन ए विटामिन बी टू ई और के फाइवर कैलशियम आईरान मैगनेज फासफोरस अमरूद इन सब का बहतरी श्रोथ है इसलिए अमरूद को यदि सुपर ज़्यादा विटामिन ए होता है इसमें कहने का मतलब यह है कि एक अमरूद में कई गुण छिपे हुए होते हैं अमरूद की खासियत यहीं खत्म नहीं होती है अमरूद तमाम बिमारियों से भी बचाने में कारगर सिद्ध हुआ है आये जानते हैं कि इन बिमारियों से अम आखें ही प्रभावित होती हैं ऐसे में आखों की रोशनी को सही बनाए रखना बहुत जरूरी है आखों की रोशनी के लिए विटामिन ए आवश्यक तत्व होता है और अम्रूद विटामिन ए का बहतरीन श्रोत है विटामिन ए आखों को स्वस्थ रखता है कार्णिया को की रक्षा करता है विटामिन एक की कमी से अक्सर रतोंधी होने का खत्रा बना रहता है जबकि नियमित अमरूद खाने से रतोंधी होने की आश्रंग का भी कम हो जाती है उम्र के बलने के साथ आखों में होने की समस्याओं को भी अमरूद के नियमित सेवन से कम किया जा सकता ह विशेशग्यों की माने तो आँखों की अच्छी रोशनी बनाए रखने के लिए अमरूद या अमरूद का जूस आवश्य लेना चाहिए इसके आलावा आप दमक्ती तवचा के लिए भी अमरूद का प्रयोग करें प्रदूशन किस हद तक बढ़ गया है इसकी चर्चा यहां करना अवश्यक हो गया है या नहीं ये हम छोड़ देते हैं आप पे क्योंकि आप सभी जानते हैं कि पोल्यूटेड वातावरण में हम लोग रह रहे हैं खास करके शहरी छेतरों में लेकिन यह बताना जरूरी है कि प्रदूशन के कारण किस तरह हमारी त्वचा प्रभावित होती है यहीं नहीं कम उम्र में ही त्वचा में जोरियां पढ़ने की शिकायत होने लगी है यहीं नहीं चेहरे पर कालापन भी निरंतर बना रहता है इन सब समस्याओं का निदान पाने के लिए अमरूद एक बहतरीन श्रोथ है अमरूद में खास कर लाल अमरूद में इंटियोक्सिडेंट प्रोपर्टीज पाए जाते हैं जो की इंटियोक्सिडेंट हमारी त्वचा के छती होने को रोकते हैं यहीं नहीं अमरूद के नियमित सेवन से चेहरा दमकता बना रहता है साथ ही रूखे पन से भी ये बचाता है आपको इसके अलावा मधुमेह में भी ये बेहतकारगर साबित होता है मौजूदा जिवन शैली की सबसे आम बिमारियों में से एक है मधुमेह शायद ही कोई ऐसा घर हो जहां मधुमेह के मरीज मौजूद नहों वास्तो पुष्टी करते हैं कि मधुमेह के रोगियों के लिए अमरूद बेहतलाफकारी है अमरूद में मौजूद फाइवर शुगर स्तर को नियंतरित करता है विश्य शग्यों के मुताबिक प्रती दिन एक या दो अमरूद अवश्य खाना चाहिए जिन मरीजों में मधुमेह की स्थिति गंभीर है वे अमरूद के पत्ते की चाय भी पी सकते हैं उनके लिए बेहतलाफकारी सावित हो गई है इसके अलावा ये थाइराइड को नियंतरित करता है जी हां अमरूद कौपर का बेहतरी निश्रोत है कौपर थाइराइड के लिए अवश्यक तत्व है वास्त के इतर अमरूद हमारा वज़ा नियंतरित रखता है परिणाम स्वरूप हमारे उरजा बनी रहती है थाइराइड से बचाओ के लिए स्वास्ति चिकित्सकों का मानना है कि अमरूद को अपनी नियमित जिवन शैली का हिस्सा बनाना चाहिए यही नहीं अमरूद के पत्तों ग्रास्तों करने ररखत चाप में और वसा भी कम होता है वास्तों में इसके लिए अमरूद में मूजूद विटामिन Si Potassium जिम्मेदार होते हैं असल में Potassium Heartbit को नियमित रखत है जोकी उच्छ मातरा में पाया जाता है अमरूद में इसके अलावा ये उच्छ रक्त चाप को नियंतरित रखने में मददगार होता है इसके अलावा अमरूद कैंसर के खत्रे को भी ठालता है अमरूद में कैंसर रोधी और ट्यूमर रोधी तत्व, मसलन, लाइकोपीन, पॉलिफेनोल्स मौजूद होते हैं अत यह सर्व विदित है कि अमरूद के सेवन से कैंसर और ट्यूमर के खत्रे को कम किया जा सकता है इतना ही नहीं एक शोध अध्यान में इस बात के पुष्टी हुई है कि अमरूद के नियमित सेवन से प्रोश्टेट कैंसर के साइज को भी कम किया जा सकता है अमरूद ब्रेश्ट, मुह, त्वचा, पेट, लंग, इत्यादी कैंसरों में भी लावकारी सिद्ध होता है